आजम खान ने एक बार फिर बयान दिया और ऐसा बयान के एक बार फिर से उस पर विवाद हो गया इस बार आजम खान ने बाबा साहिब धीमरव अमिचकर का मजाख उड़ाते हुए कहा कि एक मूर्ती जो उंगली दिखाकर कहती है ये प्लॉट मेरा है सामने वाला प्लॉट यह मेरा ही है तो इस तरह से बाबा साहिब की जो मूर्तिया लगी है उसका मजाख उड़ाया है क्याबिनेट मंत्री आजम खान ने तो ऐसा कम ही होता है तो अभी प्रधान मंत्री न रियाружति को लेकर वी बयान दिया तो अब यहां पर बयान आया है और चिन के बारे में कह रहे हैं कि एक बुर्ती है जो उगली दिखाकर हर प्लॉट को अपना बता दिचा कि हज जाटर में पहुंचे है आजम खान और यहीं इस तरह का बयान होने दिया है तो आपको बता दे कि आजम खान ने यहाँ पर भीमराव अमिटकर का मजाख उड़ाते हुए कहा है कि एक मूर्ती जो इंगुली दिखा कर कहती है कि यह प्लॉट मेरा है यहाँ हम सब को पता है कि मायवती ने जो भी प्रतिमा है या जो भी भीमराव अमिटकर की प्रतिमा है वो कुछ इसी अंदाज में जिसमें एक उंगली खड़े के विए नसरा आते हैं बाबा साहिट समिधा निर्माता भीमराव अमिटकर लेकिन आजम खान ने यहाँ उनको लेकर भी निशाना स्काथा है और सीजे सीजे ये बियस्टी पर हमला करने के हाला कि कोशिश उन्होंने की लेकिन इस दुरानों भूल गए कि आपर बाबसा है भीमराव अमिटकर समिधा निर्माता है महापुरुश हैं और इस तरह का बयान उन्होंने दिया है और कहां तुमी दिखाकर ही कहते हैं कि ये प्लॉट मेरा है और वो प्लॉट मेरा है खाजेबाद पहुंचे थे, हाँ हज हाउस का उधाटन मुख्या, मुख्यमंतिय अक्लेश यादों ने, तो अक्लेश यादों के साथ कैबिनिच मंत्री आजम खान भी थे और इस तरह का बयान देखर एक बार फिर से हुने नया विवाद पैदा कर दिया बदी उसमा हमारे समधाता फोलैंड पर जूचुके हैं, तो बदी उसमा आजम खान उनका बयान और विवाद, एक बार फिर से तीरों चीज़ें देखने को मिली है घाजेबाद में बदी उसमा कुछ दिक्कत है, तकनीकी शायद हम फिर से कोशिश करते हैं, तब तरह अपने दर्शकों को खबर बता दे एक बार फिर से, आजम खान के फिर बोल बिगड गए, आजम खान फिर बयान देकर विवादों में फस गए, या कहेंगे फिर से विवादित बयान दि कि प्रतिमा को लेकर बयान दिया है, उन्होंने कहा है कि एक मूर्ती है, जो उंगली दिखा कर कहती है कि ये प्लॉट मेरा है